तीन पॉइंट दो का दूसरा प्रश्न है, जिसमें हमें ज्ञात करना है भाग विधि से कि यह इसका बहुपद है या नहीं है। देखिए, पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग दे करके जाँच कीजिए कि प्रथम बहुपद दूसरे बहुपद का गुणनखंड है या नहीं है। पहले बहुपद का दूसरे बहुपद में भाग देना है और हमें बताना है कि यह इसका बहुपद है या नहीं है, ये हमें जाँच करके बताना है। तो x की स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक का भाग देंगे, तीन एक्स की power four plus five x की power three minus seven x की power two plus two x plus two में भाग देंगे हम। भाग देंगे, सबसे पहले हमें ये देखना है कि यहाँ पर x की पावर चार का गुणांक तीन है, तो हम इस संख्या को किससे गुणा करें कि ये संख्या प्राप्त हो जाए। यहाँ पर है तीन एक्स की पावर दो या तीन एक्स की, यहाँ पर है एक्स की स्क्वायर, सॉरी एक्स की स्क्वायर है, तो हमें बनाना है तीन एक्स की पावर चार। तो अगर हम इसको तीन एक्स की पावर दो से गुणा कर दें तो यहाँ पर हो जाएगा तीन एक्स की पावर चार। तो मैंने तीन एक्स की स्क्वायर को गुणा किया तीन एक्स की पावर चार से दो से, तो गुणा हो गया तीन एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स की स्क्वायर का तीन तीन एक्स से गुणा किया तीन तिया नौ, नौ एक्स की पावर तीन होगी। अब एक से इसी तीन एक्स की स्क्वायर का गुणा किया तो हो गया तीन एक्स की स्क्वायर। अब क्या करते हैं, घटाना है, निशान चेंज होगा, ये हो गया माइनस का, ये माइनस, ये माइनस, क्योंकि प्लस के थे तो ये तो कट हो गया। अब नौ एक्स की क्यूब में से पाँच एक्स की क्यूब प्लस के गए, क्योंकि ये नौ एक्स थे माइनस के थे, ये नौ एक्स, ये नौ एक्स माइनस के हैं तो पाँच गए तो बचे माइनस के तीन एक्स के क्यूब। अब ये थे माइनस के सात एक्स के स्क्वायर और ये भी तीन एक्स के स्क्वायर माइनस के हो गए, तो जोड़े तो हो गए माइनस के दस एक्स के स्क्वायर, ऊपर क्या बचा दो एक्स प्लस दो, ये हो गया। अब की बार फिर वही गुणा करना है तो किसके गुणा करें, अब की बार गुणा करें माइनस चार एक्स से, तो ये हो जाएगा माइनस चार एक्स की क्यूब, तीन एक्स को गुणा करेंगे माइनस चार एक्स से तो माइनस बारह एक्स की स्क्वायर, और एक से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का चार एक्स, निशान चेंज हो जाएँगे, ये हो गया प्लस प्लस प्लस, क्योंकि तीनों ही माइनस के थे, ये तो कट हो गया, प्लस के बारह और प्लस के दस, ये बारह थे प्लस के, ये थे माइनस के दस, सॉरी ये दस है माइनस के हैं, माइनस के दस हैं तो बचे प्लस के दो एक्स की स्क्वायर, और ये दो एक्स प्लस और चार एक्स हो गए जोड़ के छः एक्स प्लस दो, ये वाला दो। अब की बार भाग देंगे किससे, इसको किससे गुणा करें कि दो एक्स की स्क्वायर बन जाए, तो इसको दो से गुणा करेंगे तो पूरे को भी करेंगे, इसको दो से गुणा किया तो ये हो गया दो एक्स की स्क्वायर, इसको दो से गुणा किया तो छः एक्स, इसको दो से गुणा किया तो दो, निशान चेंज, ये भी माइनस, ये भी माइनस, ये माइनस, सारे कट हो गए। कट हो गए तो हमें क्या प्राप्त हुआ, जीरो प्राप्त हुआ, अतः यह इसका एक गुणनखंड है।
इसी प्रकार देखेंगे दूसरे सवाल में, सवाल दे रखा है जी एक्स टी की टी की स्क्वायर माइनस टी तीन और एफ़ एक्स दे रखा है हमें दो टी की पावर चार प्लस तीन टी की पावर तीन माइनस दो टी स्क्वायर माइनस नौ टी माइनस बारह। ये दे रखा है, हमें भाग देना है, वही देखना है यहाँ पर कितना है, दो टी की पावर चार है। अगर हम इसको दो टी की स्क्वायर से गुणा करें तो ये दो टी की पावर चार हो जाएगी। तो गुणा किया इसको दो टी से तो ये हो गया दो टी की पावर चार, ये तो हो गया दो टी की पावर चार, ठीक है। अब तीन को दो टी से गुणा किया तो ये हो गया छः टी की स्क्वायर, दो टी की स्क्वायर से गुणा किया तो ये हो गया तीन दूनी छः, छः टी की स्क्वायर माइनस के, क्योंकि यहाँ पर माइनस का निशान है, टी की स्क्वायर टी के नीचे ही आता है, तो ये तो हो गया कैंसिल, बचा क्या तीन टी की क्यूब। यहाँ पर क्या बचा, ये छः था प्लस का, ये दो माइनस के, तो छः में से दो गए प्लस के चार टी की स्क्वायर बचे, माइनस नौ टी माइनस के बारह। अब की बार क्या बनाना है, यहाँ पे हमें बनाना है तीन टी की क्यूब, यहाँ पर है टी की स्क्वायर। अगर हम तीन टी से इसको गुणा करें तो यहाँ पर हो जाएगी तीन टी की क्यूब, तो तीन टी से गुणा किया ये हो गया तीन टी की क्यूब, इसको तीन टी से गुणा किया तो ये हो गया नौ टी माइनस के, क्योंकि यहाँ पर माइनस थे तो माइनस से गुणा किया तो माइनस के नौ टी हो गए, ये तो हो गया कैंसिल, यहाँ पर बचा चार टी की स्क्वायर, ये नौ, ये था प्लस का, प्लस का हो गया, निशान चेंज हुआ तो ये माइनस, ये तो कट हो गए, बचे बारह, ये बारह आ गए। अब बचे चार टी की स्क्वायर माइनस बारह, अगर हम इसको चार, चार से गुणा करें तो ये चार टी की स्क्वायर हो जाएगी, तीन को चार से गुणा किया चार तिया बारह हो गया, निशान चेंज हो गया, ये माइनस ये प्लस दोनों कट जीरो, अतः यह इसका एक गुणनखंड है। इसी प्रकार यह है जी एक्स, एक्स की पावर तीन माइनस तीन एक्स प्लस एक, और हमें भाग देना है एफ एक्स का एक्स की पावर पाँच माइनस एक्स की पावर तीन प्लस एक्स की स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक, इसमें भाग देना है तो वही यहाँ पर x की पावर तीन है और हमारे पास दे रखी है x की पावर दो, अगर पाँच, अगर हम इसको x की पावर दो से गुणा करें तो यहाँ पे हो जाएगी x की पावर पाँच, इसको दो से गुणा किया x की पावर तो ये हो गया माइनस का तीन, x की पावर तीन हो गई क्योंकि यहाँ पर पावर एक थी तो पावर जुड़ती है हमेशा ही गुणा करने पर, तो यहाँ पावर हो गई तीन। इसी प्रकार एक को गुणा किया x की स्क्वायर से तो x की स्क्वायर आ गया, निशान चेंज, ये माइनस ये माइनस का था, ये प्लस का हो गया, ये प्लस है तो ये माइनस का हो गया, ये तो कट हो गए, बचे क्या, ये माइनस के थे चार एक्स की क्यूब, ये प्लस के तीन एक्स की क्यूब, तो माइनस का क्यूब बच गया, ठीक है, या एक क्यूब बच गया, माइनस एक एक्स की क्यूब बच गया, ठीक है, यहाँ पर बाकी ये भी कैंसिल हो गया, बचा तीन एक्स प्लस एक। अब क्या करें, यहाँ पर एक्स की क्यूब है, एक्स क्यूब हमारे पास है, परंतु ये माइनस की है। अगर हम इसको माइनस एक से गुणा करें तो ये सारा ही माइनस की आएगी, फिर निशान चेंज हो जाएंगे। तो माइनस एक से इसको गुणा किया तो माइनस तीन एक्स की क्यूब, इसको गुणा किया माइनस से तो प्लस के तीन एक्स, इसको माइनस एक से गुणा किया तो ये माइनस एक, ये निशान चेंज, ये हो गया प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये कैंसल, ये क्या एक और एक जुड़ के दो हो गए तो शेषफल बच गया। अतः शेषफल बचता है तो अतः यह इसका गुणनखंड नहीं है।